Hello friends, welcome back to my channel. चलिए आज हम लोग बात करते हैं इस Protulaca plant के बारे में। पहले बात कर लेते हैं इसके नामों के बारे में। इसे Protulaca, moss rose, table rose और 9 o'clock और इसे Bichubail भी कहते हैं और कहीं कहीं पर इसे Sanjivani भी कहते हैं, क्योंकि ये प्लांट एक बार लगा लिया तो ये प्लांट मरता नहीं है। देखिए इस प्लांट को मैंने पुराने टब में और एक टूटे हुए गमले के साथ बहुत खूबसूरती से लगाया है। आप इस प्लांट के साथ बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, बहुत इजी टू Grow plant है। अब बात करते हैं इस प्लांट को कितनी धूप की रिक्वायरमेंट है। इस प्लांट को अब बहुत ज़्यादा धूप की रिक्वायरमेंट है, इसको आप पूरे दिन की धूप में रखिए। आप इसको अगर चाहते हैं कि बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो तो इसे धूप में रखिए। अगर आप इस प्लांट को छाया में रख देंगे तो मैं दिखाती हूँ अपनी वो प्लांट जो छाया में रखे थे मैंने। ये देखिए प्लांट हेल्दी है, अच्छा ग्रो कर रहा है, पर फ्लावर नहीं है। अगर फ्लावर की नीड है तो इसे धूप में रखना ही होगा। ये देखिए इससे पहले मैंने नीचे छाया में लगा रखा था और अब मैंने इसे ऊपर शिफ्ट किया है, तो अब इसे पर्याप्त धूप लगती है और इसमें अच्छे से अब कलियां आने लगी हैं। इस प्लांट के जो फ्लावर्स होते हैं वो बहुत सारे खूबसूरत कलर्स में अवेलेबल होते हैं, तो आप अपने मनचाहे कलर्स में इसको लगा लीजिए। ये देखिए लाइट येलो कलर का है और ये रेड कलर का फ्लावर है, बहुत खूबसूरत दिखता है ये प्लांट। अगर आप चाहते हैं कि इसमें भरपूर फ्लावरिंग हो तो आपको करना होगा एक काम, आप इसकी डेड हेडिंग करते रहिए। रोज़ रोज़ अगर आप इसकी डेड हेडिंग नहीं कर सकते तो आप हफ्ते में एक बार ज़रूर डेड हेडिंग करिए। डेड हेडिंग करने से क्या होगा कि इसकी और बहुत सारी ब्रांचेस होंगी और इसके बाद इसमें बहुत सारी कलियां बनेंगी जिससे फ्लावर बहुत ज़्यादा आ जाएंगे। इस तरीके से आप डेड हेडिंग करते रहिए इसकी। डेड हेडिंग नहीं करने से ये जो सड़े हुए फ्लावर्स होते हैं इनसे फंगस की भी प्रॉब्लम लग हो सकती है। ये देखिए कितनी सारी कलियां आ रखी हैं मेरे प्लांट में। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी खाद के बारे में। इस प्लांट को ज़्यादा खाद की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, आप इसको बस लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहिए 15 से 20 दिन में। आप घर में जो निकलते हैं प्याज के छिलके, उनको आज शाम को पानी में भिगा दीजिए और उन्हें अगली शाम को इस प्लांट को दीजिए, या फिर आप इसी तरीके से वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद को भी पानी में भिगा कर रख दीजिए और अगले दिन इस प्लांट को दीजिए। इस तरीके से आप इसको लिक्विड फर्टिलाइजर देते रहिए। ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है और पूरा साल ये फ्लावरिंग करता है। बस ये सर्दियों के 2-3 महीने फ्लावरिंग नहीं करता है जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है। ये देखिए अब हम लोग बात कर लेते हैं इस प्लांट की पानी की रिक्वायरमेंट। इस प्लांट को बहुत कम पानी की रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि ये सकलेंट वैरायटी का प्लांट होता है। इसकी जो लीव्स होती हैं उसमें ही पानी स्टोर रहता है। अगर आप इसको भूल जाते हैं पानी देना तो भी चलता है, ये बहुत जल्दी सूखता या मुरझाता नहीं है पानी कम देने से। इस तरीके से आप ज़मीन में भी इस प्लांट को लगा सकते हैं। पानी आप इसको तभी दीजिए जब ऊपर की 1 से 2 इंच की मिट्टी आपको सूखी दिखे, तभी इस प्लांट को पानी दीजिए।
इस प्लांट को आप Nursery से लगा लाकर दस रुपये या पंद्रह रुपये में इसका प्लांट मिल जाता है, उसको लगा लीजिए, या फिर आप इसको ग्रो कीजिए Cutting से। इस तरीके से आप कोई भी ब्रांच की Cutting ले लीजिए, जैसे आपने इतनी सी Cutting ली है, आप इसमें भी दो तीन Cutting बना सकते हैं। और इसके नीचे की लीव्स को आप हटा दीजिए इस तरीके से। और हटाने के बाद आप इसको, अगर आपने आज ही पानी डाला है और आपकी मिट्टी सॉफ्ट है तो इस तरीके से लगा दीजिए, या फिर आप कीजिए कि इसमें किसी भी पेन या फिर किसी भी स्पून वगैरह से छेद करके तब लगा दीजिए, क्योंकि ये सॉफ्ट होता है तो टूट भी बहुत जल्दी जाता है। ये देखिए, ये जो पॉट है इसे मैंने Cutting से ही तैयार किया है। देखिए कितने अच्छे से ग्रो हो गया है और इसमें कलियां भी अब आने लगी हैं। अगर वीडियो हेल्पफुल लगे तो मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, bye bye.